मुश्किल नहीं है कुछ भी इस दुनिया में, मुश्किल नहीं है कुछ भी इस दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा कोशिश तो कर। नमस्कार साथियों, मैं अजीत कुमार आपका डिजिटल प्लेटफॉर्म Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, कैसे आप सब लोग, कैसी चल रही आपकी टेट की तैयारी? आशा करते हैं आप सबों के टेट की तैयारी काफ़ी अच्छी खासी चल रही होगी और इसमें हम लोग जो कुछ भी आपके लिए सहयोग कर सकते हैं, हर संभव सहयोग करने का प्रयास कर रहे हैं। चलिए, तो आज हम लोग अपने cg tet के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंग्लिश का ये तीसरा वीडियो सेशन है यहाँ पे कंटिन्यू करें। आइए इस तीसरे वीडियो सेशन में भी हम लोग अपने कुछ क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। इस सेट के माध्यम से भी हम आपको कुछ नई चीज़ों को सिखाने का प्रयास करेंगे। तो आइए बिना किसी डिले के हम लोग अपने इस वीडियो सेशन को यहाँ पे शुरू करते हैं और चलते हैं हम लोग फटाफट क्वेश्चन की तरफ। देखिए, ये आपके पैसेज का क्वेश्चन है और पैसेज के क्वेश्चन को बनाने के लिए हम बोर्ड से थोड़ा पीछे आ जाते हैं ताकि आप सभी लोग अच्छे तरीके से इसको देख सकें, पढ़ सकें। और ज़्यादा बेहतर ये होगा कि आप इसका स्क्रीनशॉट लेके इनके सारे क्वेश्चन को एक बार खुद से बनाने का प्रयास करेंगे। आइए सबसे पहले हम आपको इनका क्वेश्चन दिखाते चलें। तो ये था हमारा पैसेज। पैसेज के बाद ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन पैसेज से रिलेटेड। इसके बाद चलते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर टू पैसेज से रिलेटेड। तो ये आपका सेकंड क्वेश्चन है जिसका आपको स्क्रीनशॉट लेना चाहिए और स्क्रीनशॉट लेके इनको आपको खुद से सॉल्व करने का प्रयास करना चाहिए। फिर ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर थ्री और फिर इसके यहाँ बाद हम लोग यहाँ से आगे बढ़ते हैं। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर फोर, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लें। पैसेज से पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं तो पांच के पांचों क्वेश्चन को आइए हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करें। तो ये रहे आपके पैसेज से रिलेटेड फाइव क्वेश्चंस। आशा करते हैं कि अब तक आप लोगों ने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब आइए हम आपको यहाँ से पढ़ के समझाते हुए आगे की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए जो स्टोरी दी गई है, ये स्टोरी किस प्रकार की है, इस स्टोरी में क्या बताया गया है। यहाँ देखिए ध्यान से पढ़ने का प्रयास करें हम लोग। Kalaripayattu is a traditional art practised in Kerala. ये देखिए ध्यान से इसको समझने का प्रयास कीजिएगा। ये जो कलारीपय्यात है, ठीक है, ये ट्रेडिशनल आर्ट है। कहाँ का भाई? तो केरला का। कहाँ का है? केरला का। तो इनमें से किसी एक पॉइंट से उठा के क्वेश्चन पूछा जा सकता है। दो claims of its heavenly origin are disputable, मतलब इसके हेवनली ओरिजिन का जो कहानी है ये डिस्प्यूटेबल है, इसमें विवाद है। डिस्प्यूट का मतलब यहाँ पे झगड़ा नहीं है, विवाद है, कंट्रोवर्सी है, ठीक है। Foreign travellers mentioned Kalari, foreign travellers इसको मेंशन करते हैं, किसको, कौन मेंशन करता है? फॉरेन ट्रेवलर्स। किसको? कलारी को। Being practised in Kerala as early as thirteenth century, कब का है ये? तो ये थर्टींथ सेंचुरी का है, ठीक है।
Which makes it the oldest martial art. अब देखिए ये कब का है भाई, तो ये इसको दुनिया का सबसे पुराना मार्शल आर्ट बताया गया है। किसके अकॉर्डिंग? फॉरेन ट्रेवलर्स के अकॉर्डिंग, ठीक है, जिन्होंने अपने बुक्स में या अपने राइटिंग्स में इस बात की चर्चा की कि ये जो कलारी था ये कब एग्जिस्टेंस में था भाई, तो थर्टींथ सेंचुरी में, ठीक है। Kalari is considered to be the most complete and scientific martial art. देखिए इसको क्या माना जाता है भाई, तो इसको माना जाता है most complete and scientific martial art माना जाता है इसको, ठीक है। Is the mother of all mother arts. देखिए ये इससे क्वेश्चन जरूर आ सकते हैं, mother of all, mother of all martial arts, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं यहाँ से, बोधि धर्मा। अब बोधि धर्मा क्या है भाई, ये कौन है, बोधि धर्म क्या है ये, तो इसके बारे में देखिए यहाँ पर डिस्क्रिप्शन दिया गया है। अब बुद्धिस्ट मॉन्क ये कौन था, तो ये कोई व्यक्ति था, ठीक है। ये कौन था भाई, तो ये बुद्धिस्ट मॉन्क था, ठीक है, बुद्ध धर्म का फॉलोअर या बुद्ध धर्म का एक मॉन्क, साधु संन्यासी। कहाँ से, तो ये था इंडिया से। तो ये बोधि धर्मा नाम का जो व्यक्ति था ये कौन था, बुद्धिस्ट मॉन्क था। कहाँ से था, किस कंट्री से था, इंडिया से था, ठीक है। Introduced Kalari into China and Japan, ठीक है। तो चाइना और जापान में ये जो कलारी आर्ट था इसको किसने इंट्रोड्यूस किया, तो इसको किया बोधि धर्मा ने, ठीक है। What makes Kalari unique is the fact that it is much more than a martial art, ठीक है। इसको जो यूनिक बनाता है वो क्या है भाई, तो इसका यूनिक फीचर क्या है, यूनिक फीचर इसका ये है कि इसको मार्शल आर्ट के अलावा, यहाँ देखिए the fact that it is much more than a martial art, ये केवल मार्शल आर्ट ही नहीं है, मार्शल आर्ट से अलग बहुत कुछ है। अब क्या है अलग, तो यहाँ पे इसका डिस्क्रिप्शन मिलता है हम लोगों को। स्टूडेंट ऑफ कलारी, कलारी का जो स्टूडेंट होता है ये क्या पढ़ता है, ये फिलोसफी पढ़ता है, मेडिसिन पढ़ता है, अटैक करना पड़ता है एंड सेल्फ डिफेंस। ये देखिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, इससे क्वेश्चन आ सकते हैं, इनसे क्वेश्चन आ सकते हैं। एंड एबव ऑल, और इससे भी आगे और भी बहुत कुछ, ठीक है, बहुत कुछ सीखता है। लर्न्स how to avoid confrontations, और किस प्रकार से हम लोगों को किसी चीज़ का सामना करने से बचना चाहिए ये भी सीखता है। Where he has to attack somebody और डिफेंड हिमसेल्फ, ठीक है, सामना करने से कैसे बचेंगे, किसी पे अटैक करने की ज़रूरत होगी तो कैसे करेंगे, अपनी रक्षा करनी हो तो ये कैसे करेंगे, ये सारी बात कौन सीखता है, कलारी का स्टूडेंट सीखता है। इन्हीं कारणों से इसको कहा गया कि कलारी जो है अपने आप में यूनिक है, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अपने अगले पेज की तरफ, और अब हम लोग यहाँ से क्वेश्चन को बनाना शुरू करते हैं। आते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन है, a student of Kalari learns dash philosophy dash attack and self defence, ठीक है। तो न केवल फिलॉसफी पढ़ता है बल्कि अटैक करना भी पढ़ता है, ठीक है। कैसे कन्फ्रंटेशन से बचना है वो भी दिया हुआ था पैसेज में, वो भी सीखता है। कैसे किसी पे अटैक करना है, कैसे अपना सेल्फ डिफेंस करना है, ये सारी बातें भी इसका स्टूडेंट सीखता है। किसका? कलारी आर्ट का स्टूडेंट, ठीक है। चलिए, तो अब यहाँ पे न केवल फिलॉसफी बल्कि कुछ और भी, तो न केवल बल्कि, न केवल बल्कि, इस सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं? हम लोग प्रयोग करते हैं नॉट ओनली के साथ बट ऑल्सो, न केवल ये बल्कि वो भी, ठीक है। ऐसा सेंस एक्सप्रेस करना हो तो नॉट ओनली के साथ बट ऑल्सो, आइदर के साथ और का प्रयोग कब करते हैं? या तो पहला या तो दूसरा, या तो राम या तो सीता, ठीक है। तो या तो पहला या तो दूसरा, या तो ये या तो वो, ऐसा सेंस एक्सप्रेस करना हो, दोनों में से कोई एक का सेंस एक्सप्रेस करना हो तो यूज करते हैं आइदर के साथ। और ना तो राम ना तो सीता, जैसे आपने गाना सुना होगा, कहो ना प्यार है का, ना, ना हम जाने ना तुम, ना हम जाने ना तुम, ठीक है। ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करना हो तो हम लोग क्या यूज करते हैं? नाइदर के साथ नॉर का यूज करते हैं, ना तो पहला ना तो दूसरा, ठीक है। न माया मिली ना राम मिली, ठीक है। ऐसा सेंस एक्सप्रेस करना हो तो नाइदर के साथ nor. Next, as as attack and self defence, तो ये तो होगा ही नहीं, ठीक है। तो इसको हम लोग छोड़ ही दें, ये रिलेट ही नहीं करता है। तो अब यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर थ्री बनेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और ऐसे ही आंसर के साथ आप अपने अप्रोच को, आप अपने आंसर को टैली करवा लीजिएगा और चेक कर सकते हैं आपकी एक्यूरेसी कैसी चल रही है। चलिए, इसमें हम लोग बहुत कुछ सीखने वाले हैं। Kalari, sorry, Kalaripayattu belongs to India, ठीक है। अब ये जो था कलारी जो था ये बिलोंग करता है कहाँ से? इंडिया से, ठीक है। Dash karate belongs to Japan. अब ये खेल जैसे कलारी गेम जो था ये इंडिया से बिलोंग करता है, इंडिया के केरला से, ठीक है। इन द सेम वे ये जो कराटे ये कहाँ से बिलोंग करता है? जापान से बिलोंग करता है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे हमें क्या चाहिए, तो यहाँ पे हमें एक ऐसा कंजक्शन चाहिए, चूंकि ये एक सेंटेंस है और ये भी क्या है, एक सेंटेंस है। अब इन दो सेंटेंसेस को जोड़ने का काम कौन करता है? कंजक्शन करता है। तो यहाँ पे हमें अप्रोप्रिएट कंजक्शन की ज़रूरत है। आ जाइए चलें, दैट का मतलब क्या होता है? की। दैट का मतलब क्या होता है हिंदी में? की, ठीक है। वेयर एज का मतलब क्या होता है? जबकि। वेयर एज का मतलब जबकि। वाई सॉरी इफ का मतलब क्या होता है? इफ का मतलब होता है यदि, ठीक है। व्हेन का मतलब जब। व्हेन का मतलब क्या होता है? जब। तो यहाँ जब की ज़रूरत है या जबकि, जैसे कलारी बिलोंग करता है इंडिया से, ठीक उसी तरीके से या हम कह सकते हैं कि कलारी इंडिया से बिलोंग करता है, जबकि कराटे कहाँ से बिलोंग करता है? जापान से बिलोंग करता है। तो मेरा अप्रोप्रिएट आंसर क्या बनेगा? अप्रोप्रिएट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, some people still dash of Kalari's heavenly origin. कुछ लोग अभी भी कलारी को क्या कहते हैं? हेवनली ओरिजिन वाला मानते हैं, ठीक है। तो मानते हैं, जरा ध्यान दीजिए, अभी भी मानते हैं।
तो यदि प्रेजेंट की किसी हैबिट को बताना हो या आमतौर पे आप ऐसे समझिए कि किसी फेमस व्यक्ति का कोई लाइन रिपीट करना हो, कोई प्रोवर्ब यूज़ करना हो, कहावत यूज़ करना हो, सेइंग्स यूज़ करना हो, तो इसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट। क्या यूज़ करते हैं? प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का यूज़ करते हैं। और प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में सेंटेंस यदि पॉजिटिव हो तो हम लोग वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज़ करते हैं या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म यूज़ करते हैं। वर्ब का फिफ्थ फॉर्म क्या होता है भाई? तो वर्ब का जो फिफ्थ फॉर्म होता है, ये जो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म होता है, ये वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में हम लोग एस या ई एस ऐड करके बनाते वही वाला होता है। ठीक है, बात समझ में आ गई। अब आ जाइए, तो चूंकि अभी भी इसको इसी तरीके का मानते, मतलब पहले भी मानते रहे थे अभी भी मान रहे हैं, तो ऐसा कोई भी काम जो टाइम के अकॉर्डिंग चेंज नहीं करता है, पहले भी था अभी भी है। ठीक है, तो चूंकि वर्तमान में वो प्रेजेंट है, वर्तमान में भी उसका यूज़ किया जाता है, ऐसी बात को बताने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट। क्या यूज़ करते हैं? Present indefinite. अभी तक आपको बात यदि नहीं समझ में आ रही हो, ठीक है, आप में से ऐसे कुछ बच्चे हो सकते हैं जिनकी इंग्लिश थोड़ी सी वीक हो, तो उनको यहाँ पे समझने में दिक्कत जा सकती है। अब आपका जो दिक्कत है हमेशा के लिए हम दो मिनट में ख़त्म कर देते हैं। गाना सुन लीजिए, तुरंत आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखिए, आपने गाना सुना होगा, इश्क हमेशा हमेशा रहेगा। नहीं, इंसान का जन्म इसी काम के लिए हुआ है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब देखिए, इश्क हमेशा हमेशा रहेगा। सौ साल पहले मुझे तुमसे प्यार था, आज भी है कल भी रहेगा। मतलब ये टाइम के अकॉर्डिंग चेंज नहीं किया। इन द सेम वे यहाँ भी देखिए वही बात बताई जा रही है। कुछ लोग अभी भी इसको हेवनली ओरिजिन का ही मानते हैं, मतलब उनके मानने का जो परंपरा था, ये जो माइंडसेट था, वो पहले भी वही था, आज भी वही है। ठीक है, चलिए, तो ये टाइम के अकॉर्डिंग चेंज नहीं किया, तो जो टाइम के अकॉर्डिंग चेंज नहीं करता है उसको बताने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं? हम लोग यूज़ करते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट। और प्रेजेंट इंडेफिनिट का मतलब वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। यदि सेंटेंस पॉजिटिव हो तो सेंटेंस में कहीं नो नॉट नेवर लगा है, नहीं लगा है, कोई दूसरा नेगेटिव वर्ड लगा हुआ है, नहीं लगा है, तो यहाँ पे हम क्या यूज़ करेंगे? वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। अब फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करते हैं, ये जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है इसका यूज़ किसके साथ करते हैं? इसका यूज़ करते हैं प्लूरल सब्जेक्ट के साथ। किसके साथ? प्लूरल सब्जेक्ट के साथ। और वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग करते हैं, वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग करते हैं सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ। किसके साथ? सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ इसका प्रयोग करते हैं। बात समझ में आ रही है? चलिए, तो अब यहाँ देखें, ये सम पीपल, सम के बाद पीपल, पीपल क्या होता है? काउंटेबल। पीपल होता कैसा है? प्लूरल। कैसा होता है? प्लूरल। अब ये प्लूरल है तो इसी के अकॉर्डिंग वर्ब आएगा, तो यहाँ पे वर्ब क्या लिखेंगे? वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। आ जाइए ऑप्शन में देखें, क्लेम्ड क्या है, तो ये वर्ब का सेकंड फॉर्म कैंसिल हो गया। क्लेम्स क्या है? वर्ब का फिफ्थ फॉर्म कैंसिल हो गया। ये क्लेम क्या है? यह वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। वर्ब क्लेमिंग, अब ये क्लेमिंग क्या है? तो ये वर्ब का फोर्थ फॉर्म, तो ये भी कैंसिल हो गया। ठीक है, तो फर्स्ट फॉर्म के रूप में एक ही वर्ड अवेलेबल है हम लोगों के पास, ऑप्शन नंबर थ्री। ठीक है दोस्तों, चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? ये कहता है Kalari dash the oldest martial art to be in the existence.
कलारी एकमात्र ऐसा मार्शल आर्ट है जो अभी भी प्रेजेंट है। तो देखिए ये भी वही कॉन्सेप्ट है जो पहला वाला था, ठीक है। इसका हमेशा हमेशा रहेगा। सौ साल पहले मुझे तुमसे प्यार था, आज भी है, कल भी रहेगा। मतलब ये थर्टीन्थ सेंचुरी से लेके अभी तक ख़त्म नहीं हुआ, ये अभी तक एग्जिस्टेंस में है। तो जो पहले भी था आज भी है, पहले भी था आज भी है, वही बात, सौ साल पहले मुझे तुमसे प्यार था आज भी है, ठीक है, है। तो इसको बताने के लिए क्या यूज़ करते हैं, प्रेजेंट इंडिफरेंट का यूज़ करते हैं। और उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। अभी देखिए जो कलारी है, कलारी क्या है, तो ये है सिंगुलर प्रॉपर नाउन है। प्रॉपर नाउन क्या होता है, प्रॉपर नाउन आमतौर पे होता है सिंगुलर, वर्ब लेता है सिंगुलर। तो चूंकि ये सिंगुलर है इसलिए यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आएगा वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। क्या आएगा, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म आएगा। अब आप में से कई बच्चों को दोस्तों यहाँ पे होगा कन्फ्यूजन। क्यों होगा कन्फ्यूजन? क्योंकि आपने जो वर्ब का फॉर्म पढ़ा है उसमें आपको कहीं ना कहीं है कन्फ्यूजन। तो ये कन्फ्यूजन हम अभी दो मिनट में दूर कर देते हैं। ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ये सेकंड फॉर्म, ये थर्ड फॉर्म, ये फोर्थ फॉर्म और ये होता है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। इस तरीके से वर्ब के पांच फॉर्म होते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम लोग शुरू करते हैं लिखना। तो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं एम को, यहाँ पे हम लोग लिखते हैं आर को, एम को या आर को, ठीक है। यहाँ पे लिखते हैं वॉज वर को, यहाँ पे लिखते हैं वॉज या वर, ठीक है, वॉज या वर। यहीं पे हम लोग लिखते हैं बी को, ठीक है। तो बी का ही ये दोनों क्या है, फर्स्ट फॉर्म है, और बी का ही ये दोनों क्या है, सेकंड फॉर्म है। और बी का थर्ड फॉर्म क्या होता है भाई, तो बी का थर्ड फॉर्म होता है बिन, ठीक है। और इसी का फोर्थ फॉर्म क्या होता है, तो फोर्थ फॉर्म होता है बिंग। और इसी का फिफ्थ फॉर्म क्या होता है, इसी का फिफ्थ फॉर्म होता है इज। ये भी किसका फॉर्म है, तो ये भी बी का ही फॉर्म है। बात समझ में आ गई। तो जो भी यहाँ था वही भी वहाँ है। बात समझ में आ गई। अब आ जाइए आप यहाँ पे देख लीजिए कि वर्ब का फिफ्थ फॉर्म क्या है। तो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म यहाँ पे इज आ जाएगा, ये वाला आ जाएगा। ये क्या हो गया, सेकंड फॉर्म, ये भी सेकंड फॉर्म, और ये क्या है, ये है फर्स्ट फॉर्म, तो ये भी कैंसिल, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है the most suitable title for the passage is. Passage का कभी-कभी आपसे टाइटल भी पूछा जाता है, तो टाइटल बनाना बड़ा आसान होता है, चूँकि मल्टीपल चॉइस हमारे पास क्वेश्चन होते हैं, चार चार ऑप्शन गिवन होते हैं, इन्हीं में से कोई ना कोई होता है, ठीक है। अब यहाँ आ जाइए, इसमें बार बार किसकी चर्चा की गई कि ये क्या है, mother of all martial art है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा टाइटल, ठीक है, क्योंकि बाकी कोई बिलोंग ही नहीं करता। ड्राइंग और पेंटिंग का इससे कोई मतलब नहीं, टेबल टेनिस का इससे कोई मतलब नहीं, लॉन टेनिस का इससे कहीं दूर दूर तक कोई मतलब नहीं था। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है when to the session of sweet silent thought.
अब इसमें बताना which literary device is used in the above line. अब इसमें हम लोगों को पढ़ना है एलिट्रेशन, पर्सोनिफिकेशन क्या होता है, सिमिली क्या होता है, मेटाफर क्या होता है। ये तो सिमिली और मेटाफर के बारे में चर्चा हमने इसके पहले वाले वीडियो में भी आपके साथ करी थी। हमने क्या बताया था, सिमिली में कंपैरिजन को एक्सप्रेस किया जाता है। क्या कंपैरिजन को एक्सप्रेस किया जाता है, और सेंटेंस में क्या लगा होता है, तो एज लगा हुआ मिलेगा या लाइक लगा हुआ मिलेगा या कभी-कभी सो लगा हुआ भी आपको मिलता है। और यदि सेम सेंटेंस को, सेम सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग इसी सेंटेंस से एज लाइक सो इस प्रकार का जो वर्ड का यूज़ किया गया होता है, इसको रिमूव कर दें तो वही बन जाता है आपका मेटाफर। पर्सोनिफिकेशन क्या होता है भाई, तो इसके लिए हमने आपको बताया था जब नॉन लिविंग थिंग को लिविंग थिंग के रूप में हम लोग प्रेजेंट करते हैं तो इसी को कहते हैं पर्सोनिफिकेशन, ठीक है। अब ये जो एलिट्रेशन है इसके लिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं, पहले इसको समझते हैं फिर आते हैं क्वेश्चन की तरफ। देखिए सबसे पहले एलिट्रेशन को हम लोग समझें कि एलिट्रेशन होता क्या है। जैसे आपके सामने देखिए यहाँ पे कुछ सेंटेंसेस लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है भाई, तो पहला लिखा हुआ बाबा बाबा ब्लैक शिप। अब जरा आप यहाँ पे आ जाइए इस क्वेश्चन में, ये देखिए बाबा का बी, बाबा का बी, बा ब्लैक का बी, ठीक है। होता क्या है कि जब एक से ज़्यादा शब्द एक साथ लिखे हुए हों, इनका यूज़ सबसे ज़्यादा आप देखेंगे टंग ट्विस्टर में किया जाता है, ठीक है। तो टंग ट्विस्टर्स वगैरह जो स्पोकन इंग्लिश में हम लोग यूज़ करते हैं वहाँ पे इसका जम के यूज होता है। देखिए कैसे, यहाँ पे एलिट्रेशन का मतलब होता है वर्ड से नहीं, किससे मतलब है, इसका मतलब होता है साउंड से। किससे मतलब है, साउंड से। किससे मतलब है, साउंड से, ठीक है। साउंड को आपको रीड करना होता है, नोटिस करना होता है। अब यहाँ पे एक से ज़्यादा वर्ड आ रहे हैं, यहाँ पे एक से ज़्यादा वर्ड आ रहे हैं। अब ये जो एक से ज़्यादा वर्ड यहाँ पे लिखे गए हैं बाबा बाबा ब्लैक शिप में, इसमें से यदि एक से ज़्यादा शब्दों का यानी कि दो या दो से अधिक शब्दों का इनिशियल, दो या दो से अधिक शब्दों का शुरुआत यदि सेम साउंड से हो, दो या दो से अधिक शब्दों का शुरुआत यदि एक ही साउंड से हो, सेम साउंड से हो, ठीक है, और ये साउंड बिगिनिंग में हो, कहाँ पे हो, बिगिनिंग में हो, स्टार्टिंग में हो वर्ड्स के, तो इसी को हम लोग कहते हैं एलिट्रेशन। क्या कहते हैं, एलिट्रेशन कहते हैं। एक और एग्जांपल यहाँ देखिए, जैसे यहाँ देखिए क्रूक का सी, यहाँ देखिए कॉम्प्रोमाइज़ का, हाँ, सॉरी कंस्पायर का सी, यहाँ देखिए काइंड का के, यहाँ देखिए किंग का के, ठीक है। अब आप में से कुछ बच्चों को जो साउंड को फोकस नहीं करते, यहाँ पे बाबा बाबा ब्लैक शिप में उनको नजर आता है बी बी बी, यानी कि लेटर सेम होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए दो सी है और दो के है, ठीक है। अब इसमें लेटर से मतलब नहीं होता है, किससे मतलब होता है, साउंड से मतलब होता है। इसका जरा बोल के देखिए, क्रुक्स क से शुरू हो रहा है, कंस्पायर क से, किंग क से, काइंड क से, ठीक है। ये सब सेम साउंड से शुरू हो रहे हैं और ये सारे के सारे जो वर्ड्स के बिगिनिंग में है उससे शुरू हो रहे हैं। तो बिगिनिंग में यानी कि दो से अधिक शब्दों का प्रोनाउंसिएशन, उच्चारण, शुरुआत यदि सेम साउंड से हो तो इसी को क्या कहते हैं, इसी को हम लोग कहते हैं एलिट्रेशन। यहाँ पे लेटर से सेम हो इसकी कहीं कोई गारंटी नहीं है, प्रोनाउंसिएशन, उच्चारण, साउंड सेम होना चाहिए। बात समझ में आ रही है, हाँ या ना?
साउंड कैसा होना चाहिए? सेम होना चाहिए। विशेष रूप से साउंड को फोकस करना है दोस्तों, इधर उधर आप मत दिमाग लगाइएगा। अब एलिट्रेशन के भी दो और फॉर्मेट होते हैं। अब ये तो हो गया कि सेम साउंड जो है वो रिपीट कर रहा है। कहाँ पे रिपीट कर रहा है? तो इनिशियल में, वर्ड्स के स्टार्टिंग में ही रिपीट कर रहा है। तो क्या ये सेम साउंड, अ, वर्ड्स के बीच में रिपीट नहीं कर सकता? कर सकता है। अब बीच में रिपीट करता है तो दो बातें होती है। बीच में यदि रिपीट करेगा तो या तो ये कॉन्सोनेंस बनेगा या तो ये असोनेंस बनेगा, कॉन्सोनेंस बनेगा या असोनेंस बनेगा। अब इन दोनों में क्या डिफरेंस है? यदि कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट करेगा, कौन सा कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट करेगा, कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट करेगा, कौन सा साउंड? कॉन्सोनेंट साउंड यदि रिपीट करेगा, ठीक है, तो उसको हम लोग कहते हैं कॉन्सोनेंस। क्या कहते हैं? उसी को हम लोग कहते हैं कॉन्सोनेंस। और यदि वॉवेल साउंड, यदि वॉवेल साउंड रिपीट करेगा, कौन सा साउंड? यदि वॉवेल साउंड रिपीट करेगा तो उसी को हम लोग कहते हैं असोनेंस। क्या कहते हैं? असोनेंस कहते हैं। ठीक है, बात समझ में आई? बात समझ में आ गई। अब आ जाइए एग्जाम्पल की बात करें। यहाँ पे देखिए यू सी के, यहाँ देखिए यू सी के, ठीक है, यहाँ देखिए यू सी के, ये सेम साउंड रिपीट कर रहे हैं। You C के, you see के, you see के, सेम साउंड यहाँ पे रिपीट कर रहा है इन तीनों में। और तीनों कहाँ पे है? बीच में। चूंकि यू सी के कॉन्सोनेंट साउंड है, कॉन्सोनेंट साउंड है, इसलिए इसको हम लोग क्या कहेंगे? इसी को हम लोग कहते हैं कॉन्सोनेंस। ठीक है, अब ये वाला जो कॉन्सेप्ट है ये कई बार आप देखेंगे कि एग्जैक्टली बीच में ही ना हो करके यदि कोई सेंटेंस लिखा गया हो तो उस सेंटेंस के किसी वर्ड के बिगिनिंग में भी हो सकता है, किसी के मिडिल में भी हो सकता है। बात समझ में आई? तो उसको भी हम लोग क्या कहेंगे, सिर्फ बिगिनिंग में होगा तो सिर्फ है एलिट्रेशन, और सिर्फ बिगिनिंग के अलावा मिडिल में भी हो तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, उसी को हम लोग कहेंगे कॉन्सोनेंट होगा तो कहेंगे कॉन्सोनेंस, और वॉवेल होगा तो कहेंगे असोनेंस। ठीक है, अब जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए डबल ई एम, ठीक है, ईम, यहाँ देखिए बी ई एम, यहाँ पे भी आ गया ईम, यहाँ पे देखिए ईम। अब देखिए इन सबके लेटर्स अलग-अलग आपको दिख रहे हैं, बट साउंड कैसा है, सेम साउंड है। यहाँ भी देखिए मिडिल में, यहाँ भी मिडिल में, यहाँ भी मिडिल में, लेकिन हर बार ये एकदम मिडिल में ही हो इसकी कोई गारंटी नहीं है। एक से ज़्यादा शब्दों में यदि सेम साउंड रिपीट कर रहा है तो कुछ बिगिनिंग में भी हो सकता है, कुछ मिडिल में भी हो सकता है, बट आम तौर पे ये जनरली आपको मिडिल में ही देखने को मिलते हैं, कॉन्सोनेंस भी और असोनेंस भी। बातें समझ में आ गई। चलिए तो अब इन सबको समझने के बाद हम लोग आते हैं अपने इस क्वेश्चन में। तो इस क्वेश्चन में देखिए, ये जो हमारा क्वेश्चन था, इस क्वेश्चन में हम लोगों को क्या करना था, तो इस क्वेश्चन में हम लोगों को ये तीन बातों को हम लोग समझ लिए थे, अब एलिट्रेशन को भी हम लोगों ने समझ लिया है। अब आइए इनको हम लोग क्वेश्चन में लगाने का प्रयास करें। देखिए went to the session of sweet silent thought, ठीक है। अब इसमें देखिए सेशन का एस यहाँ पे, स्वीट का एस यहाँ पे, साइलेंट का एस यहाँ पे, इन तीनों वर्ड में देखिए ये सेम साउंड रिपीट कर गया, सेम साउंड रिपीट कर गया। और सेम साउंड कहाँ है, तीनों ही वर्ड्स के सिर्फ और सिर्फ बिगिनिंग में है। तो बिगिनिंग में इसलिए इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे एलिट्रेशन। क्या बोलेंगे, एलिट्रेशन बोलेंगे। तो आशा करते हैं कि एलिट्रेशन, असोनेंस और कॉन्सोनेंस में जो आपका कंफ्यूजन था ये हमेशा हमेशा के लिए आपका पूरी तरीके से क्लियर हो चुका होगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से। तो यदि ये चीज़ें आपको ठीक लगती है, यदि ये चीज़ें आपको ठीक लगती है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करें, थोड़ा सा शेयर करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें। What device is present in the line if I sorry if out of Otten stop और पास्टोरल सॉन्ग। जरा यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे क्या हो रहा है, ये देखिए साउंड, ये देखिए साउंड, ये देखिए साउंड, ये देखिए साउंड, ये साउंड, और फिर यहाँ पे देखिए ये साउंड, यहाँ पे भी ये साउंड। अब देखिए ये जो साउंड है, ये साउंड कहाँ रिपीट हो रहा है, कुछ शब्दों के बिगिनिंग में, कुछ शब्दों के मिडिल में, कुछ शब्दों के बिगिनिंग में, कुछ शब्दों के कहाँ पे, कुछ शब्दों के बिगिनिंग में, कुछ शब्दों के मिडिल में। तो हमने आपको क्या बताया था कि सिर्फ और सिर्फ बिगिनिंग में हो तो वो क्या होगा, वो होगा हमारा एलिट्रेशन, ठीक है। लेकिन यदि वो मिडिल में हो या मिडिल और इनिशियल दोनों में हो, स्टार्टिंग में भी हो मिडिल में भी हो, ठीक है, तो दो चीज़ें हो सकती है, असोनेंस और कॉन्सोनेंस, ठीक है। अब ये साउंड कैसा है भाई, तो ये सारा का सारा साउंड है वॉवेल साउंड, वॉवेल साउंड है तो इसको क्या बोलेंगे, असोनेंस बोलेंगे। क्या बोलेंगे, असोनेंस बोलेंगे। तो हमारा आंसर क्या हो गया, असोनेंस, ठीक है। अब ये एलिट्रेशन हम लोग समझ चुके हैं। अब आयरनी को भी थोड़ा हम लोग समझते चलें, पैराडॉक्स को भी हम लोग थोड़ा समझते चलें। अब ये आयरनी क्या होता है भाई, तो ये हास्य होता है। क्या होता है, ये हास्य होता है, मजाकिया टाइप का होता है, ठीक है। इसमें हास्य का सेंस, ह्यूमर का सेंस क्रिएट होता है। पैराडॉक्स क्या होता है भाई, तो ये अपोजिट टाइप का होता है। पैराडॉक्स क्या होता है, ये अपोजिट टाइप का होता है, बिल्कुल अपोजिट दिखने में होता है, ठीक है। आयरनी को थोड़ा और हम लोग समझ लें। आयरनी में ऐसा होता है कि चीज़ें बोली कुछ और जाती है, होता कुछ और है। जैसे, जैसे मान लीजिए किसी का टांग टूट गया हो, एक्सीडेंट हुआ, एक्सीडेंट में उसका पैर टूट गया, और आप उसके दोस्त से, दोस्त थे, आप उस अपने दोस्त से मिलने जाते हैं जिसका एक्सीडेंट हुआ था, आप उससे पूछते हैं क्या भाई सुने गाड़ी किसी पे ले जाके चढ़ा दी तुम, किसी को तुम ही ले जाकर धक्का मार दिए, ठीक है, तो जब धक्का मारे तुम्हारा पैर टूट गया, तो हाँ पैर टूट गया, ठीक है चलो कोई बात नहीं है, पैर तो टूटेगा ही। अच्छा ये बताओ जब तुम्हारा पैर टूटा तो कितना दर्द हुआ था तुमको, दर्द हुआ था कि नहीं हुआ था? आपके दोस्त का आंसर आता है अरे दर्द क्या होगा यार, बहुत मज़ा आया था, ठीक है। तो इस प्रकार का उस दोस्त का जिसका एक्सीडेंट हुआ था उसका जो रिप्लाई आया, एक्सीडेंट हुआ था तो बहुत मज़ा आया, दर्द क्या होगा, बहुत मज़ा आया। अब ये क्या हो गया, इसको कहते हैं हम लोग आयरनी। क्या कहते हैं इसको? कहते हैं हम लोग आयरनी। पैराडॉक्स क्या होता है? जस्ट रिवर्स, जस्ट रिवर्स। आइए इनको थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे समझने का प्रयास करते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे ये पैराडॉक्स के कुछ एग्जाम्पल हैं जो कहाँ से लिए गए हैं। ये ऊपर वाला हेलमेट, हेलमेट क्या है भाई, तो ये शेक्सपियर का रचना है, ठीक है। और ये विलियम वर्ड्सवर्थ साहब का लाइन है, ठीक है। यहाँ देखिए द चाइल्ड, चाइल्ड क्या होता है, बच्चा होता है। अब जो बच्चा है, बच्चे का कोई फादर होगा कि child is the father of the man, कि चाइल्ड जो है इंसान का फादर होगा, मैन का फादर होगा। दोनों चीज़ें क्या लग रही है, अपोजिट। ये चाइल्ड किसका फादर है, मैन का फादर, दोनों बातें अपोजिट लग रही है, ठीक है। यहाँ देखिए I must be cruel, cruel होना चाहिए किसके लिए, काइंड होने के लिए, ठीक है। अब ये बातें भी कैसी लग रही है, जस्ट रिवर्स लग रही है, अपोजिट लग रही है। बात समझ में आई? तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं पैराडॉक्स, ठीक है। तो आशा करते हैं कि जो पैराडॉक्स और आयरनी का जो कन्फ्यूजन रहा होगा आपका, ये मन से अब निकल गया होगा। अब यहाँ से आगे चलते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या था हमारा, तो असोनेंस था, ऑप्शन नंबर टू था। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, she was a phantom of delight. अब देखिए डिलाइट का मतलब प्रसन्नता, खुशी, ये तो होता ही है। ये फैंटम क्या होता है भाई, तो ये होता है प्रेत, भूत, माने मरे हुए व्यक्ति, मरे हुई आत्मा के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, या किसी भी ऐसे अननोन चीज़ के लिए जो रियली धरती पे एग्जिस्ट नहीं करता हो, ठीक है। जैसे हम लोग कहानियों में पढ़ते हैं विक्रम और बैताल की कहानी, ठीक है, अली बाबा चालीस चोर, ठीक है, अलिफ लैला। जरा ध्यान दीजिए इन सभी स्टोरीज में आपको क्या देखने को मिला, आपको आत्माओं के बारे में जानने को मिलता है, हाँ या ना, कि जैसे वो जो बैताल था वो एक भूत पिशाच टाइप का चीज़ था, जब भी कभी विक्रमादित्य को ज़रूरत लगती थी वो उसको याद करते थे और वो आ जाता था, ठीक है। तो इस प्रकार की चीज़ों को हम लोग क्या कहते हैं, फैंटॉम कहते हैं, ठीक है। अब आते हैं ऑप्शन की तरफ। ये देखिए एलेजी क्या होता है, ये होता है शोक गीत। क्या होता है, शोक गीत, किसी के याद में। सिमिली आप समझ चुके हैं, मेटाफर आपको पता है। सोनेट क्या होता है भाई, तो ये 14 लाइंस का एक शॉर्ट कह सकते हैं कि पोयम होता है, शॉर्ट लिरिक होता है, ठीक है। और ये जो 14 लाइंस होते हैं इसमें से आप देखिएगा कि इसके तीन चार पार्ट होते हैं, ठीक है। पहले इसको तीन क्वार्टर में लिखा जाता है, ठीक है। अब इन तीन क्वार्टर में 12 लाइंस लिखे होते हैं और नेक्स्ट टू लाइन अलग लाइन में लिखा होता है, चौथे लाइन में लिखा होता है ये दो लाइन, ठीक है। अब ये 12 लाइन को इसमें अरेंज कर दे, यानी कि चार चार का ये चार चार लाइन का ये तीन स्टैंजा बना देते हैं, या तीन कह सकते हैं कि तीन पेयर बना देते हैं, ठीक है। तो तीन इस तरीके से चार चार के तीन सेटअप में लिखते हैं और ये जो लास्ट वाला लाइन होता है, लास्ट का टू लाइन होता है, ये इसके थीम को डिस्क्राइब कर रहा होता है, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया सोनेट। तो अब इस क्वेश्चन के आंसर की बात करें, यहाँ पे जरा देखिए which literary term is used here. तो यहाँ पे हम लोग कौन सा लिटरेरी टर्म यूज करेंगे। इस सेंटेंस में देखिए एज, लाइक या सो का यूज़ किया गया क्या, नहीं किया गया, तो सबसे पहले सिमिली हो, होगा नहीं। चूंकि यहाँ पे डिलाइट का यूज़ कर लिया गया इसलिए अब ये सो को होगा नहीं, और चूंकि ये 14 लाइन का स्टांजा है नहीं इसलिए इसको हम लोग सोनेट बोलेंगे नहीं। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, हमारा आंसर बनेगा मेटाफर, ठीक है। और पिछले क्लास में हमने आपको बताया भी था कि सिमिली और मेटाफर सेम मीनिंग को एक्सप्रेस करते हैं, सेम चीज़ों को एक्सप्रेस करते हैं, लेकिन यदि सिमिली में जो एज, लाइक ऐसे शब्दों का प्रयोग किया जाता है उसको यदि हटा लिया जाए और मीनिंग सेम रहे, सेंस सेम रहे, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, उसी को कहते हैं मेटाफर। तो ये था मेटाफर का एग्जाम्पल, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन में, एज ग्रीन एज एमराल्ड। अब एमराल्ड क्या होता है भाई, तो ये होता है पन्ना, ठीक है। ये क्या होता है, पन्ना, जो हम में से कुछ लोग अंगूठी के रूप में पहनते हैं, हरा पत्थर, तो ये एक प्रकार का हरा पत्थर होता है, ठीक है। अब इसमें देखिए एज का यूज़ कर लिया गया, एज का यूज़ कहाँ करते हैं भाई, तो एज का यूज़ हम लोग कहाँ करते हैं, हम लोग करते हैं सिमिली के रूप में। तो सीधी बात हमारा आंसर क्या हो गया, सिमिली हो गया। अब ये हाइपरबोले क्या होता है भाई, इसमें किसी चीज़ को बहुत अधिक बढ़ा चढ़ाकर बताया गया होता है, ठीक है। एलिगरी क्या होता है, अब ये सटायर क्या होता है, ये सारे के सारे होते हैं व्यंग, एक प्रकार के सटायर क्या होता है, व्यंग, एकदम कटाक्ष, क्या होता है, कटाक्ष, ठीक है। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर बना ऑप्शन नंबर 4। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन में देखिए हम लोगों से पूछा गया व्हाट इज पर्सनिफाइड। तो पर्सनिफिकेशन क्या होता है, हमने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि नॉन लिविंग को यदि लिविंग के रूप में प्रेजेंट किया जाए तो इसी को हम लोग कहते हैं पर्सोनिफिकेशन। क्या कहते हैं, पर्सोनिफिकेशन कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कहा गया पीस हैथ, हैथ का मतलब हैज, ठीक है। पीस हैज हर विक्ट्रीज, किसके पास विक्ट्री है भाई, तो पीस के पास, ठीक है। इसमें पीस को हाईलाइट करें और पीस क्या होता है, अनकाउंटेबल है। शांति क्या है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। शांति क्या है, पीस का मतलब क्या, शांति। शांति का मतलब क्या, शांति का मतलब क्या होता है भाई, शांति एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है जिसको हम लोग सिर्फ और सिर्फ महसूस करते हैं। तो ऐसा कोई भी नाम जिसको हम लोग सिर्फ और सिर्फ महसूस करते हैं उसी को कहते हैं, उसको क्या कहते हैं, उसी को कहते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो, होता है हमेशा और हमेशा अनकाउंटेबल, हमेशा और हमेशा नॉन लिविंग, हमेशा होता है सिंगुलर, वर्ब लेता है हमेशा सिंगुलर, ठीक है दोस्तों, बात समझ में आ रही है। चलिए, तो अब इसके आगे यहाँ पे चूंकि ये क्या हो गया, ये हो गया नॉन लिविंग, ये क्या हो गया, नॉन लिविंग, क्योंकि एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होता है, अनकाउंटेबल, अनकाउंटेबल क्या होता है, हमेशा नॉन लिविंग, हमेशा सिंगुलर, वर्ब लेता है हमेशा सिंगुलर, ठीक है। तो ये हो गया हमेशा और हमेशा नॉन लिविंग। अब नॉन लिविंग को यहाँ पे हाईलाइट किया जा रहा है कि इसके पास क्या है भाई, तो विक्ट्री है, ठीक है। अब हाईलाइट इसको किया जा रहा है किसको, नॉन लिविंग को। तो नॉन लिविंग को लिविंग के रूप में प्रेजेंट करना हो, हाईलाइट करना हो, तो ऐसे सिचुएशन में इसी को हम लोग क्या कहते हैं, इसी को कहते हैं पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन यदि भी, भी आपको समझ में नहीं आया हो तो अब एक दूसरा एग्जाम्पल ले लीजिए।
जैसे आपने देखा होगा कभी आपके टीवी पे ऐड आया करता था, दो शीशे का ग्लास होता था, दोनों ग्लास में एक एक टूथब्रश होते थे और पहला वाला जो टूथब्रश था वो दूसरे वाले टूथब्रश से कहता देखो मेरा गर्दन लचीला है। दूसरा वाला कहता था ठीक है तुम्हारा गर्दन ही लचीला है ना, लेकिन हमारा गर्दन तो लचीला है ही, हम दांतों के और मसूड़ों के कोने कोने तक पहुंच के सफाई करते हैं। अब जरा ध्यान दीजिए, ये दो टूथब्रश है और दोनों टूथब्रश क्या होता है, नॉन लिविंग होता है, ठीक है। टूथब्रश हमेशा और हमेशा कैसा होगा, नॉन लिविंग होगा। लेकिन यहाँ पे देखिए ध्यान से, इस नॉन लिविंग को लिविंग के रूप में प्रेजेंट किया गया, क्योंकि बात करने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ इंसानों को है। किसको? इंसान को। इंसान को छोड़ के कोई बात नहीं करता, ठीक है सर। बाकी सब लोग केवल इमोशन पे काम करते हैं। किस पे? सिर्फ और सिर्फ इमोशन पे काम करते हैं, ठीक है। अब आप में से कई बच्चों का मन में ये डाउट आ सकता है, सर जानवर भी तो एक दूसरे से बात करते हैं। वो भाई वो बात नहीं करता, सिर्फ इमोशन पे काम करता है। इस बात को ठीक से समझिए, ठीक है। या फिर कभी हमको मौका मिला तो हम इसको डिटेल में आपको एक्सप्लेन करके समझाएंगे। तो फिलहाल हम लोग यहाँ थे टूथब्रश पे। दोनों toothbrush non living, non living है तो उसको बात करने का कोई अधिकार नहीं है। लेकिन आपके टीवी पे जब इसका ऐड आता था तो दो टूथब्रश को बात करते हुए दिखाया गया, यानी कि इनको लिविंग के रूप में प्रेजेंट किया गया और लिविंग के रूप में प्रेजेंट किया गया तो यही द बेस्ट एग्जाम्पल हो गया आपके पर्सोनिफिकेशन का। किसका? पर्सोनिफिकेशन का, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे क्या किया गया भाई, पर्सोनिफाइड किया गया। पर्सोनिफाइड किसको किया गया? तो किया गया पीस को। तो हमारा आंसर क्या बना? हमारा आंसर बना ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट, अगले क्वेश्चन में चलें। यहाँ देखिए, यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है आपको? यहाँ पे सबसे पहले ध्यान दीजिए, पूछा क्या गया है, राइम का स्कीम पूछा गया है। अब राइम के स्कीम को कैसे आप फाइंड करेंगे, आइए ये टेक्निक भी हम लोग सीखते हैं। देखिए, ये बड़ा ही अच्छा आर्ट है और बड़ा ही सिंपल है, बड़ा ही कंफ्यूजन से भरा हुआ है। यदि आप नहीं जानते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, लेकिन हम आशा करते हैं कि अभी हम जब इसको एक्सप्लेन करेंगे तो एक्सप्लेन करने के बाद ये आपके लिए सबसे आसान सेक्शन हो जाएगा। कैसे, देखिए ध्यान दीजिए, ये सारा का सारा साउंड का गेम है। जैसे एलिट्रेशन अभी हम लोग पढ़ रहे थे, ठीक है, वो सारा का सारा क्या था, साउंड का गेम था। यहाँ पे आइए, ये देखिए वुड आपको दिखाई दिया, वुड में वुड, ध्यान दीजिएगा, ये देखिए could, would could would could, ये दोनों एक ही टाइप का साउंड है। अब एक ही टाइप का साउंड है तो जो एक टाइप का साउंड है उसको हम लोग एक नाम देंगे। सेकंड लाइन के एंडिंग में आई, यहाँ पे देखिए बोथ, यहाँ पे देखिए growth, both growth, both growth, देखिए टी एच वाला सेम साउंड क्रिएट हो रहा है, सेम साउंड क्रिएट हो रहा है, लेकिन ये वुड वाले से अलग था, तो वुड वाला पहला था, ये हो गया दूसरा, तो इसको नाम दे देंगे बी। आप इसको ए बी नाम दे सकते हैं, पी क्यू आर एस नाम दे सकते हैं, अलग अलग साउंड के अकॉर्डिंग, ठीक है। और यहाँ देखिए बोथ ग्रोथ, मतलब यहाँ जो साउंड क्रिएट हो रहा था वही सेम साउंड यहाँ आपको सुनाई पड़ रहा है, तो यहाँ पे फिर से क्या रिपीट कर गया, बी। ये भी हो सकता था कि चारों के एंडिंग में ये जो अलग-अलग वर्ड दिए हुए होते, दिए गए होते, चारों का साउंड अलग-अलग होता, चारों का साउंड यदि अलग-अलग होता तो हमारा सीक्वेंस इस प्रकार का होता।
ठीक है, चारों में से मान लीजिए किसी तीन, जैसे शुरू के तीन वर्ड का साउंड सेम होता, चौथा का अलग होता, तो मेरा आंसर इस प्रकार का होता। बात समझ में आई? ये डी के जगह बी लिखते। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो फिलहाल यहाँ पे हम लोगों को जो दिखाई दे रहा है इसका राइम कैसा दिखाई दे रहा है, तो राइम इसका ए बी ए बी इस प्रकार से हम लोगों को दिखाई दे रहा है। अब आ जाइए यहाँ पे ऑप्शन को हम लोग ट्राई करें, ए बी ए बी, यहाँ पे ए के बाद बी नहीं आया, यहाँ पे दो बार आ गया इसलिए ये गलत हो गया, यहाँ पे ए के बाद बी दो बार आ गया इसलिए ये गलत हो गया, ए बी ए बी। ठीक है, तो ये रहा मेरा correct answer option number three. बात समझ में आ गई? आशा करते हैं ये चीज़ भी आपको एकदम आसानी से क्लियर हो गया होगा। यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, I dash given him an answer if he had asked me. देखिए इसमें आपको क्या सीखना है, ये आपको कंडीशनल सेंटेंस में पढ़ना होता है या ये आपको फिर टेंस में पढ़ना होता है। इसमें क्या होता है कि इसमें दो बातें होती है। ये देखिए इफ़ होता है, इफ़ के साथ आपको हैड दिखाई पड़ेगा फर्स्ट पार्ट में, या इफ़ के साथ हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, ये एक पार्ट में रहेगा। तो दूसरा जो पार्ट होता है उसमें हम लोग यूज़ करते हैं वुड का। किसका यूज़ करते हैं? वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, ये फॉर्मेट यूज़ करते हैं। और इन दोनों का ये सीक्वेंस है, ये पहला पार्ट, ये दूसरा पार्ट, ये दोनों आपस में एक दूसरे से ऐसे इंटरचेंज कर सकता है, ऐसे है अभी, ये दोनों एक दूसरे से ऐसे इंटरचेंज कर सकता है। इसके इंटरचेंज करने से सम वाक्य के अर्थ पे कहीं कोई प्रभाव नहीं पड़ता। इस स्ट्रक्चर का यूज़ हम लोग ऐसी बात को बताने के लिए करते हैं जो संभव तो था, जिसको किया जा सकता था, लेकिन किसी भी कारणवश नहीं किया जा सका और उसके नहीं होने का अब दुख या अफसोस हो रहा हो। जैसे आप में से बहुत सारे बच्चों के इंग्लिश खराब होते हैं या अलग-अलग सब्जेक्ट उनके वीक होते हैं। अब बच्चा जानता ज़रूर है कि यदि हम ये पहले पढ़ लिए होते, ये काम हम यदि पहले कर लिए होते तो अब तक हम जॉब में चले गए होते। तो ये चीज़ें करना संभव था लेकिन किया नहीं गया, किया नहीं गया, इसलिए अब आपको अफसोस होता है, दुख होता है, पश्चाताप होता है। इसी प्रकार के एक्सप्रेशन को बताने के लिए हम लोग इस स्ट्रक्चर का प्रयोग करते हैं। ठीक है, चलिए अब आते हैं यहाँ से। तो यहाँ पे देखिए ये जो सामान्य तौर पे वुड का प्रयोग होता है, यदि एबिलिटी का सेंस बताना हो, यदि एबिलिटी का सेंस बताना हो तो यहाँ पे वुड की जगह आप कुड का प्रयोग कर सकते हैं, वुड की जगह कुड का प्रयोग कर सकते हैं। तो फिर यहाँ पे हो जाता है कुड हैव प्लस वर्ब का third form, could have plus verb का थर्ड फॉर्म, ऐसा भी होता है। बात समझ में आई। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे आपको क्या मिला, इफ मिला, इफ के साथ सब्जेक्ट मिला, सब्जेक्ट को आप छोड़ दीजिए, ये हैड मिला, हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म ये मिला, हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म किसके साथ, इफ के साथ। तो इसको इधर कर दिया गया तो इसको इधर लिखना होगा।
अब यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है, कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे देखिए ये क्या है, ये वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो हमें लिखना चाहिए था वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। वर्ब का थर्ड फॉर्म है तो हम वुड हैव ढूंढ लें, इसमें कहीं वुड है कहीं नहीं है। और वुड के समकक्ष यहाँ पे देखिए कुड आपको दिखाई दे रहा है, कुड के साथ हैव लगा हुआ है, तो ये मेरा बनेगा करेक्ट आंसर। क्या बनेगा, ये बनेगा मेरा करेक्ट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन देखिए, choose the alternative which best expresses the meaning of the idiom and phrase. अच्छा, ये ईडियम एंड फ्रेजेस है यहाँ पे, इसका आपको मीनिंग बताना है। देखिए कोल्ड, कोल्ड का मतलब क्या होता है, ठंडा। ठंडा कुछ भी हो, ठंडा कुछ भी हो उसको नेगेटिव माना जाता है। ठीक है, ठंडा हो, कोल्ड हो या वाटर हो, ये सब नेगेटिव एक्सप्रेशन को, नेगेटिव मीनिंग को एक्सप्रेस करने के लिए ही यूज किए जाते हैं। आइए, स्कॉल्ड का मतलब होता है डांटना, अब्यूज का मतलब क्या होता है, गाली देना या निंदा करना, इंसल्ट अपमान करना, इग्नोर। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा हमारा, ये सब तो होगा नहीं, अब हमारा आंसर बन गया इग्नोर करना। क्या भाई, जरा सेंटेंस को भी पढ़ के देख ले। आइए देखा जाए, I met him after a long time, तो मैं उससे एक लंबे समय के बाद मिला। तो लंबे समय के बाद मिले तो आप यदि अपने किसी दोस्त से बहुत दिनों के बाद मिलते हैं तो थोड़ा सा आपके मन में आशा होता है कि हम उससे मिलने जा रहे हैं तो वो एक्साइटेडली हमसे मिले। लेकिन कई बार ऐसा नहीं भी होता है, आप उससे मिलने जाते हैं, एक्साइटमेंट आपके अंदर होता है, लेकिन उसके अंदर कोई एक्साइटमेंट आपको दिखाई नहीं पड़ता है, वो सामने वाला कैंडिडेट आपको इग्नोर करता हुआ आपको फील होता है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, which literary term refers to the problem. यहाँ पे देखिए प्रॉब्लम और स्ट्रगल, प्रॉब्लम और स्ट्रगल, उससे रिलेटेड वर्ड ढूंढिए। क्लाइमेक्स क्या होता है भाई, पराकाष्ठा। ठीक है, किसी चीज़ की पराकाष्ठा। एक्शन ये होगा नहीं, ड्रामा होगा नहीं, प्रॉब्लम और स्ट्रगल से रिलेटेड एक ही ऑप्शन है कॉन्फ्लिक्ट। ठीक है, काफ़ी आसान सा क्वेश्चन था ये। अगले क्वेश्चन को देखें, a form of drama that is intended to amuse. Drama, ठीक है, ड्रामा का एक ऐसा फॉर्म जिसमें एम्यूजमेंट क्रिएट करने का, हास्य क्रिएट करने का उद्देश्य छुपा होता है, उसको क्या कहते हैं। अब ये ट्रेजेडी क्या होता है भाई, मौत से रिलेटेड, मातम, मॉर्नफुल, इससे रिलेटेड, शोक से रिलेटेड ये होगा नहीं। बायोग्राफी जीवनी से इसका कोई मतलब नहीं है, आयरनी से इसका कोई मतलब नहीं। इसको क्या कहते हैं, इसी को कहते हैं कॉमेडी। आयरनी अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको बताया था। ठीक है, तो अब ये तीन ऑप्शन कैंसिल हो गए, हमारा करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ चलें। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, Petrarchan is one of the categories of, ये किस कैटेगरी का है भाई, तो ये कौन सा कैटेगरी होता है, आइए इसको हम लोग देखें। तो पेट्रार्चन क्या होता है, पेट्रार्चन होता है सोनेट। क्या होता है, ये होता है हमारा सोनेट। ठीक है, एलेजी होगा नहीं, शोकगीत होगा नहीं, ड्रामा होगा नहीं, ओड होगा नहीं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ से अगले क्वेश्चन की तरफ। The number of pure vowels is, pure vowels की संख्या कितनी है, तो इसकी संख्या होती है बारह। कितनी होती है, इसकी संख्या होती है, प्योर वॉवेल्स की संख्या होती है बारह।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, ये देखें यहाँ पे ये जो आपको सिंबल्स दिखाई दे रहे हैं इन सब का प्रयोग किया जाता है, सॉरी इन इन सब का प्रयोग किया जाता है शब्दों के प्रोनाउंसिएशन के लिए। किसके लिए? शब्दों के उच्चारण के लिए इनका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अब आ जाइए शब्दों के उच्चारण के लिए इनका जब प्रयोग किया जाता है तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग कहते हैं वॉइसलेस कॉन्सोनेंट्स। क्या कहते हैं इनको? हम लोग कहते हैं वॉइसलेस कॉन्सोनेंट्स। क्या कहते हैं इनको? हम लोग कहते हैं वॉइसलेस कॉन्सोनेंट्स, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, इसी के ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिनका यूज आपके प्रोनाउंसिएशन में हम लोग करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ देखिए सामने दिया गया है, क्या दिया गया है? वाटर, ठीक है। देखिए इसको भले ही हम लोग पढ़ते हैं वाटर, क्या पढ़ते हैं? वाटर पढ़ते हैं, लेकिन इसका करेक्ट प्रोनाउंसिएशन क्या होता है? वाटर। क्या होता है? वाटर। अब देखिए वाटर, ये वोट हो गया, ठीक है, तो ये है नहीं। वाटर का करेक्ट प्रोनाउंसिएशन कहाँ लिखा हुआ है? यहाँ लिखा हुआ है, तो ये रहा हमारा करेक्ट आंसर, अर्थात हमारा करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, find out the word which begins with different sound from other given words. मतलब यहाँ पे देखिए आपको ये जो वर्ड्स ढेर सारे दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे आपको ये जो चार वर्ड्स आपको दिखाई दे रहे हैं, अब इन चार वर्ड्स के बारे में आपको बताना है कि इनमें से वो कौन सा वर्ड है जिसका जो साउंड है वो बाकी सबों से अलग है। यहाँ देखिए जैसे रीच, ठीक है, रीप सेम साउंड आ रहा है, रीड सेम साउंड आ रहा है, ये देखिए रीच, ये डिफरेंट साउंड आ गया, तो ये हो गया हमारा आंसर, अर्थात इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बना, ऑप्शन नंबर थ्री बना। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलें। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, which of the following contains the same vowel sound. इसमें से वो कौन सा ऑप्शन है जिसमें सेम वोवेल साउंड का यूज किया गया। जैसे यहाँ देखिए bite, kite, site, same sound repeat हो रहा है, तो ये हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन में। The communicative approach in teaching of English has been practised and developed in, इनका कहाँ पे शुरुआत किया गया भाई? तो इनका ओरिजिन स्थल बताया जाता है फ्रांस एंड ब्रिटेन। कहाँ बताया जाता है? फ्रांस एंड ब्रिटेन। तो ये हो गया हमारा correct answer option number four. Next अगले क्वेश्चन में चलें, which one is a challenge in the process of teaching English language. English language को पढ़ाने में, सिखाने में कौन सा चैलेंज होता है भाई? तो चूंकि इंग्लिश क्या है, एक लैंग्वेज है, और भाषा क्या होता है, मोनोटोनस होता है। इंग्लिश बड़ा मोनोटोनस लैंग्वेज होता है। हालांकि लैंग्वेज को जब आप पढ़ने में थोड़ा सा इंटरेस्ट जगाएंगे तो ये बड़ा रोमांटिक होता है। तो इंग्लिश लैंग्वेज में केवल रोमांस ही पढ़ना होता है। आप में से ऐसे कई बच्चे होंगे जिन्होंने ग्रेजुएशन में, पीजी में इंग्लिश को लिया होगा, ठीक है, या उन्होंने ग्रेजुएशन या पीजी किया होगा इंग्लिश से, तो उनको ये चीज़ें पता होगी, ठीक है। यदि आप रियली पढ़े होंगे तो, और यदि आप सुपरफिशियली केवल पास करने के लिए पढ़े होंगे तब तो भगवान ही आपका मालिक है भाई।
ठीक है। तो इसमें अदरवाइज उसको छोड़ के बाकी सारी चीज़ें कैसी होती है, मोनोटोनस होती है, लेस इंटरेस्टिंग टीचिंग स्टाइल, ठीक है। हमसे मिलिए, पूरा इंटरेस्टिंग है भाई, यहाँ कोई एक्सेप्शन नहीं हमारे पास, हमारे पास कोई एक्सेप्शन नहीं है। आपके पास जितने एक्सेप्शन हो सब ढूंढ के ला सकते हैं, चाहे आपके किसी भी पार्ट्स ऑफ स्पीच से बिलोंग करने वाले हों, कोई एक्सेप्शन है ही नहीं, सबका हम लॉजिक आपको समझा देंगे, ठीक है। और इन द सेम वे हमारे क्लास में बैठिए, पूरा एंटरटेनमेंट से भरा हुआ क्लास आपको मिलेगा, ठीक है। चलिए, जैसा कि आप थोड़ा बहुत वीडियो में भी फील कर पा रहे होंगे। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है। हमारा अगला क्वेश्चन है the excessive use of mother tongue. Mother tongue का ज़्यादा यूज़ करने से क्या होता है कि इसका सबसे ज़्यादा ट्रेनिंग आपको दिया जाता है स्पोकन इंग्लिश के क्लासेस में। वहाँ पे जब आप जाते हैं या आपके जैसे जो बच्चे जाते हैं तो वहाँ पे सबसे पहले आपको कहा जाता है कि आप जो है एम टी आई से बचे, यानी मदर टंग इन्फ्लुएंस, ठीक है। तो आप नेटिव लैंग्वेज का जो यूज़ करते हैं, मदर टंग का जो यूज़ करते हैं, इससे क्या होता है आपको इंग्लिश सीखने में परेशानी होती है क्योंकि वो आपकी जुबान पे हावी हो जाता है, ठीक है। तो अब आइए इससे रिलेटेड ऑप्शन को ढूंढें। रिलेटेड ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर टू काफ़ी आसान सा है जिसको आप बिना पढ़े भी आंसर कर सकते हैं। The teaching material should be in accordance with the mental age and should have relevance in real life situation. The statement refers to, ये किससे रेफर करता है भाई? तो ये रेफर करता है प्रिंसिपल ऑफ सिलेक्शन। किससे? प्रिंसिपल ऑफ सिलेक्शन से बिलोंग करता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ से अगले क्वेश्चन की तरफ चलें। With dash students come to see the test, test not as a punishment but as a useful feedback. मतलब आपके एग्जाम में जो होता था स्कूल कॉलेज में, ठीक है, विशेष रूप से स्कूल्स में कि आप जाते थे अपना कॉपी देखते थे, इसके बदले आप यदि पास कर गए फेल कर गए तो वहाँ पे आपको कोई पनिशमेंट नहीं मिलता था। इसको क्या कहते हैं, ठीक है, तो इसी को कहते हैं पीर। पीर माने समकक्ष है, पीर माने समकक्ष। आप भी जाते हैं, आपका दोस्त भी जाता है, ठीक है, आपके पेरेंट भी जाते हैं, आप दोनों एक दूसरे का कॉपी लेके कंपेयर भी कर लेते हैं, भाई तुमको कितना नंबर है, तुमको कितना नंबर है, तो इक्विवेलेंट, ठीक है। समकक्ष का इंग्लिश क्या होता है? समकक्ष का इंग्लिश होता है पीर। तो इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं पीर इवैल्यूएशन। क्या कहते हैं? इसको कहते हैं पीर इवैल्यूएशन। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चले। अगला क्वेश्चन देखिए, what do you think about the two candidates in this election, ठीक है। This is an example of, ये क्या है भाई, ये किस तरीके का एग्जाम्पल है? तो इसको हम लोग कहते हैं ओपन एंडेड क्वेश्चन। क्या कहते हैं? ओपन एंडेड क्वेश्चन कहते हैं। क्या कहते हैं? ओपन एंडेड क्वेश्चन कहते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़े यहाँ से। अब इन सबों के टाइप्स को हम बहुत एक्सप्लोर नहीं कर रहे हैं क्योंकि उनको एक्सप्लोर यदि हम करेंगे तो टाइम थोड़ा सा, थोड़ा सा लंबा खींचेगा, तो फिर आपका जो वीडियो है ये बहुत लंबा होता हुआ महसूस होगा, इसलिए इसको शॉर्ट में निपटा रहे हैं यहाँ पे। यहाँ ये अगले क्वेश्चन में चलें। Which test item consist of a stem, the correct answer keyed alternative and distractors. देखिए जैसे आपके एग्जाम में क्या होता है कि एक ऑप्शन तो होता नहीं, अब आपके एग्जाम में मल्टीपल चॉइस ऑप्शंस गिवन होते हैं और मल्टीपल चॉइस में क्या होता है कि आप यदि एक्सपर्ट टाइप के हैं तब तो ठीक है, अदरवाइज आपका लड़खड़ाना तय है। तो चूंकि चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं तो आपका क्या होता है, डेविएशन भी होता है। तो इस डेविएशन से रिलेटेड डायग्नोस्टिक होता नहीं, क्लोज टेस्ट होगा नहीं, ओरल होगा नहीं, फिर एक ही ऑप्शन बचता है मल्टीपल चॉइस टेस्ट। ठीक, आगे बढ़ते हैं यहाँ से अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, the remedial English class are very helpful for the students who are. भाई देखिए, इंग्लिश का हो या किसी भी सब्जेक्ट का हो, जो रेमेडियल क्लास चलता है वो ऐसे बच्चों के लिए चलता है जो वीक होते हैं, ठीक है, जो जल्दी चीज़ों को गेन नहीं कर पाते हैं, नहीं सीख पाते हैं, उनके लिए, या जिनका छूट गया उनके लिए होता है। तो आ जाइए ऐसे बच्चों के लिए देखें क्या ऑप्शन गिवन है यहाँ पे। Poor and can not form, poor से गरीबी से इसका कोई वास्ता नहीं होता है भाई, बच्चों के ग्रास्पिंग कैपेसिटी की बात है, इससे इसका कोई वास्ता नहीं है, उम्र से इसका कोई वास्ता नहीं है। फिर एक ही ऑप्शन है हमारे पास, ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट चलते हैं आज के अपने आखिरी क्वेश्चन की तरफ। देखिए आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन क्या है, तो फीडबैक इज ऑलवेज, फीडबैक कैसा होता है भाई, हमेशा रचनात्मक होता है, ठीक है। कैसा होगा, फॉर्मेटिव होगा, एनुअल होगा नहीं, ऑब्जेक्टिव होगा नहीं। समेटिव क्या होता है, तो समेटिव की चर्चा हमने पिछले क्लास में आपके साथ करी थी, ठीक है। तो जिनका पिछला क्लास छूट गया हो प्लीज़ पिछला क्लास जाके ज़रूर से देखिएगा। तो आज के अपने इस वीडियो सेशन को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। आशा करते हैं कि ये वीडियो सेशन आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और लर्निंग से भरा रहा होगा। तो इन्हीं वक्तव्यों के साथ आज के अपने इस क्लास को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।